हलो सुपर इंवेस्टर्स बात करेंगे आज मार्केट में क्या हुआ और मार्केट में आज फिर से कर्रेक्शन क्यों आया कल अच्छी काशी तेजी देखी थी तो हम सब को लग रहा था कि बस अब उपर ही जाएगा मार्केट बड़ मैंने कल भी बताया था आपको कि बहुत ज़्यादा हमें एक्सपेट नहीं करना है मार्केट से यह रिकवरी रैली है बांस बैक रैली है उससे हमें बहुत ज़्यादा एक्साइट होके बल्क में बाय नहीं करना है और आज आपने देखा होगा कि फिर से कर्रेक्शन आ गया उसके अरौंड 10 से 12 कारण से जिसके कारण आज भी हमें गिराव टेकने को मिली है क्योंकि आज भी 103 डॉलर का रेट था पर बैरल एज कंपेर टू जस्ट एक मैने पहले उसका रेट था 124 यही एक पॉजिटिव फैक्टर है मार्केट के लिए बट बाकी निगेटिव फैक्टर इस इतने जादा है जिसके कारण मार्केट सस्टेन नहीं कर पा रहा है अगर आज अगला सब्वोट रहेगा 15,200 वहां से बॉटम आउट होकर अगर बाउंस करता है तो अच्छी बात है नहीं तो नेक्स टार्गेट हो जाएंगे 14,900 के और फाइनली 14,400 के जो की काफी निगेटिव होगा मार्केट के लिए अगला जो इसका जो रेजिस्टन्स है निफ्ट का जिसको क्रॉस करके ऊपर गया तो फिर रहेगा 15,800 एंड 16,000 का मैंने आपको बताया था 16,000 क्रॉस करेंगे करेगा निफ्टी जभी हमें लगेगा कि यहां सच में रैली शुरू हो गई है नहीं तो यह सिप शॉट टर्म रैली मतलब ए डेंजरास जोन होता है जिसमें इ तो यह अगर लॉन टम का नजरियां हो तो ही आपको थोड़ों शेर्स बाइक करना वो भी थोड़े-थोड़े ज़्यादा बबल पर करना नहीं कोई भी शेर कि आपको सभी शेर आने वाला दिनों में सस्ते में मिलने वाले है इस बात को ध्यान रखना मार्केट गिरा क्यो सबसे बड़ी बात यह है कि यूके का इंफेशन का डेटा आया है वह 9.1% का आया है नया डेटा चुकि 40 एर्स का हाइस डेटा आया है यूके का मतलब वह भी निराशा जनक रहा है उसके अलावा जर्मन का जो GDP का जो प्रोजेक्शन दिया है वहांके एजंसी ने वह 3.5% से मार्केट के लिए जो की निगेटिव इंडिकेशन कर रहा था कि रिसेशन के तरफ जा रहा है उसके अलावा पॉजिरिव बात सीव एक ही थीकल यूएस मार्केट इसने भागा था कि जो वाइडन ने अनौन्स किया है कि वह जो फेडरल टैक्स है मतलब जो वहांका जो से से टैक्स है यूएस गोर्मेंट का वह घटा कर जो जो ऑईल पे जो है डिजल पेट्रो पे घटाने वाली है उसके कारण इंफलेशन पर कंट्रोल होने को मदद मेरेगी और जो वाइडन गोर्मेंट है वह सब वाइल कंपनी को प्रेशराइज कर रही है कि अपने दाम घट सब्सक्राइब कर रही है यूएस डॉलर उसके कारण भी मार्केट में निराशा है क्योंकि यूएस डॉलर इतना स्टॉंग होगा सब्सक्राइब कंट्रीज की एकनोमी दिन बदिन वीक होते जाएगी उसके अलब आगला रिजन यह भी है कि महाराष्ट्रा में जो चल रह है वह तो सब्सक्राइब सकती है इसका भी निगेटिव मार्केट पर है क्योंकि महाराष्ट्रा का जो एकनोमी है वह बड़ा पार्ट प्ले करता है पुरे इंडिया की एकनोमी में और कमर्शल कैपेटल तो मुंबई है ही तो यह सब बार्टों से वह एक रिजन था मार्के को मत्तों वहां के संसत को उसमें क्या पॉइंट को बताने वाला है रिफलेशन के बारे में और फ्यूचर प्रस्पेट के बारे में जा यूएस की एकनोमिक है तो उसके कारण भी लोगों के मन में डर है कि अगर इसमें कुछ भी नेगेटिव कमेंट उन्हें ने किया तो म मार्केट की बात करें एशियन मार्केट की तो चैना मार्केट 1.2 20 परसंट डाउन है तैवान मार्केट 2.50 परसंट डाउन है होंग कॉंग मार्केट 2.50 परसंट डाउन है कोरियन मार्केट 2.75 परसंट डाउन है थाइलन मार्केट 1 परसंट डाउन है जैपैन का मार्केट 0 यूके मार्केट उनप्टौं duct जंवन फिंक्त कुछे गात करें वह सब दिखेने आनिव सेटक니다. से डावने एमेड ऑर ओर दिखा जाएं को सभी इंडेक्स में किराव देखने को मिल रही है तो और ओर फिर से मन्दी का महावल शुरमी चुका है इसलिए अभी आने वाल दीनों में होसकता है मार्केट मेडुआच सुब्सक्राथ सब्कक्राविन निफ्टी 14400 के आसपास भी जाते वे दिखने को मिल सकता है इसलिए प्रॉफिट बुकिंग करते रही है फ्रेंड्स क्योंकि से एक क्रूड ओयल का रेट गट रहा है इसका मतलब यह नहीं है कि वही बंदी अट जाएगी क्योंकि बाकी चीजों के रेट बढ़ रहे है उसके कारण भी मार्केट में काफी पैनिक का सिचुवेशन है और जितने भी डेटा आ रहे है अलएला कंट्री से वह इंफ्लेशन के वह बढ़के आ रहे है और मैनफैचरिंग के डेटा घटकर आ रहे है अनेप्लाइमेंट का डेटा बढ़कर आ रहे है ऐसे रोज-जो डेटा अनाउन्स होते है उसके कारण भी मार्केट में जबर्द स्पेशर देखने को मिल रहा है तो आप संबलकर टेड कीजिए और अगेंस्ट युएस डॉलर इंडियन रूपीस पर लगातार भी हो रहा है आज भी 78 के उपर चला गया फिर से तो औरहाल मार्केट में थोड़ा देखने को मिल रहा है और सबसे इपॉर्टन बात और एक यह भी है कि जो और एक कंट्री है लुद्यानिया यह जो कंट्री जो लगके है रेशन बॉर्डर के आसपास उसके आसपास भी काफी आर्मी की जो एक्टिविटी बढ़ चुकी है तो ऐसा डर लग रहा है कि जो कि इंडियन मार्केट में क्या होता है और ओर रहाल देखा जाये तो अब मार्केट के सेंटिमेंट्स भी की लग रहे है तो आल दा बेस्ट अन लेट सी वान हपन्स तो बारो थांक ये फ्रेंज